हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे इस सेशन में। तो आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं सारे टीचर के आप Hand Written Notes कहाँ मिलेंगे। आप सभी लोग बच्चे क्लास के बाद पूछते हैं कि सर पीडीएफ कहाँ मिलेगी, पीडीएफ कहाँ मिलेगी। तो देखो सारे Hand Written Notes आप एक फॉर्मेट में पा सकते हैं। उन सारी चीजों को कैसे आप पा सकते हैं मैं वन बाय वन डिस्कस करूंगा, आप लोग ध्यान से देखिएगा, सारी चीजें आपको खुद मिल जाएंगी। ठीक है, वीडियो को ध्यान से देखिएगा, आपको हर एक टीचर का, किसी भी टीचर का हो, सबके Hand Written Notes मिल सकते हैं। तो उसके लिए आपको सबसे पहले क्या करना होगा कि देखो भाई, आप लोगों को सबसे पहले Unacademy लर्निंग ऐप डाउनलोड करना होगा। ठीक है, Unacademy लर्निंग ऐप डाउनलोड करने के बाद आपको क्या करना होगा, वहां पे अपनी आईडी बनानी होगी। जैसे मैंने किसी एक स्टूडेंट की ले रखी आईडी, तो एक आईडी बनानी होगी। तो आपका इंटरफेस ऐसे खुल जाएगा, आपका प्रोफाइल। ठीक है, Unacademy लर्निंग ऐप डाउनलोड करने के बाद आपको ssc कैटेगरी सिलेक्ट करना है। जैसे मैं आपको दिखा दूं बच्चों, Unacademy लर्निंग ऐप डाउनलोड करने के बाद आपको ssc कैटेगरी सिलेक्ट करना है। बात मेरी समझे, जैसे Unacademy step to Unacademy learning app आपको डाउनलोड करना है। फिर उसके बाद Unacademy लर्निंग ऐप डाउनलोड करने के बाद मेरे साथियों आपको ssc exam कैटेगरी सिलेक्ट करनी है। फिर उसके बाद ssc exam कैटेगरी सिलेक्ट करने के बाद आप जैसे ही इंटरफेस पे आएंगे आपको ये इंटरफेस खुल जाएगा। ssc exam, ssc exam category की बात कर रहा हूं, आप लोग रेलवे चाहे रेलवे, आप बैंक चाहे बैंक, आप जिस कैटेगरी को चाहते हैं उस कैटेगरी के बारे में आप देख सकते हैं। ठीक है मेरे प्यारे साथियों, तो जैसे मैंने इसके बारे में देखा तो यहाँ पे देखो आपको ऐसे इंटरफेस खुल जाएगा। ठीक है, उसके बाद आपको क्या करना है कि आपको पीडीएफ देखनी है। जैसे अपनी प्रोफाइल बना ली आपने, डाउनलोड कर लिया, जिन लोगों को डाउनलोड है बहुत अच्छा है। उसके बाद आपको क्या करना है साथियों, उसके बाद आपको ssc exam में नीचे स्क्रॉल करना है। ध्यान रखना आपको नीचे आना है, नीचे इसको ऐसे स्क्रॉल करना है, आपको जाना है एजुकेटर पे। यहाँ पे आपको सारे एजुकेटर मिल जाएंगे। जैसे मैंने देखा ssc exam educator see all. ठीक है, आपको ये थोड़ा जूम करके मैं दिखाता हूं, आप यहाँ पे देख पा रहे होगे कि ssc exam एजुकेटर यहाँ पे आपको दिख के आ रहा है। ठीक है, ssc exam और एजुकेटर सी ऑल पे क्लिक करना है। जैसे ही आप सी ऑल पे क्लिक करेंगे तो आपको ऐसे सारे एजुकेटर दिख जाएंगे। सपोज that ये मेरी प्रोफाइल है। ठीक है, यहाँ पे बच्चा विजिट करना चाहता है, मान लेते हैं इन सर की इनको फोटो मतलब क्लासेस की इनकी इन सर की पीडीएफ चाहिए या किसी भी सर की आपको पीडीएफ चाहिए जिनकी भी देखनी है, तो आपको उनकी प्रोफाइल पे क्लिक करना है। पहला तरीका उनकी प्रोफाइल पे क्लिक करना है, यहाँ पे ऐसे क्लिक करेंगे, जैसे ही आप क्लिक करेंगे वैसे ही आपको ये खुल जाएगा। या आप दूसरी तरीके से आपको यदि इसमें नहीं जाना तो आप ऊपर एक सर्च आता है, मेरे भाइयों ध्यान ध्यान से देखना, आप लोग यहाँ पे भी सर्च कर सकते हैं। यहाँ पे भी सर्च पे जाके, जैसे मैं जूम करके दिखाऊं तो यहाँ पे भी आप सर्च करके ऐसे देख सकते हैं। समझ में आ रहा है सबके? तो आप भी ऐसे सर्च करके यहाँ पे सर्च करके ऐसे आप, जैसे मैं जूम करके दिखाता हूँ, आप यहाँ पे जाएंगे, सर्च करेंगे, सर्च करके यहाँ पे सर्च करेंगे कि मैथ्स बाय नितिन सर, तो आपको जिस पर्टिकुलर, पहले तो एक एजुकेटर सर्च करना है, यहाँ पे सर्च करके आप किसी पर्टिकुलर एजुकेटर को सर्च कर सकते हैं। जैसे आपने ये देखा कि यहाँ पे सारे एजुकेटर मिलेंगे, आप नीचे आएंगे, या आप ऐसा काम कर सकते हैं कि यहाँ पे जैसे मेरा नाम किसी ने सर्च किया मैथ्स बाय नितिन सर, ठीक है। अब ये सर्च करने के बाद वो आपकी प्रोफाइल पे ऐसे आपके वीडियोस खुल जाएंगे। क्या वीडियोस आपके ऐसे ओपन हो जाएंगे, ये सारे वीडियोस। तो मान लेते हैं जैसे ये है, हमने एक कोई क्लास है, ये पहले क्लास मैंने टाइम एंड वर्क की कोई ली है, या आप detail practice course on percentage, ये मैंने सारा करा रखा है, ठीक है। यहाँ पे आप क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद या आप इससे पहले यहाँ पे क्लिक करेंगे, या इधर से क्लिक करेंगे, या आप प्रोफाइल पे जाके सर्च करके किसी एक पे क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद आपको उस एजुकेटर की प्रोफाइल खुल जाएगी। क्या खुल जाएगी? उस एजुकेटर की प्रोफाइल खुल जाएगी। जो लोग एजुकेटर की प्रोफाइल में पहले से एनरोल हैं तो वो लोग ये सब नहीं करेंगे। मैं आपको फिर से बता रहा हूं, मैंने न्यू स्टूडेंट को लेकर समझा रहा हूं। तो आप लोग यहाँ पे नितिन तिवारी लिखा है, इसे क्लिक करेंगे, या आप लोग एक काम ये भी कर सकते हैं कि ये प्रोफाइल ऐसे खुली है, वहां पे जाके आप एक काम ये कर सकते हैं, कोई क्लास है, नीचे आएंगे, जैसे ये प्रोफाइल खुल गई, आप नीचे आएंगे, नीचे आएंगे, समझ गए ना। ध्यान रखना, जब आप किसी एजुकेटर के प्रोफाइल में जाते हैं तो नीचे आएंगे, नीचे आपको कोर्स इस तरीके से दिखेंगे, ये कोर्स इस तरीके से दिख गया, जैसे ये रेशियो प्रोपोर्शन मैथ्स में किसी भी, ये देखो यहाँ पे special class see all, special class see all यहाँ पे आपको दिख रहा होगा, स्पेशल क्लास, ठीक है, स्पेशल क्लास प्लस क्लास है, स्पेशल क्लास सी ऑल। तो स्पेशल क्लास सी ऑल पे आपको क्या करना है, क्लिक करना है, जो भी फ्री क्लासेस होती हैं यदि वो देखने के लिए। तो जैसे ही आप क्लिक करेंगे वैसे ही आपको आ, मेरे साथियों एक आ, पेज खुल जाएगा, ये कोई एक वीडियो खुल गया आपको, जिस भी वीडियो को आप सी ऑल करेंगे ऐसे बहुत सारे आपको खुल जाएंगे। जैसे इस वीडियो को मुझे देखना है, मैंने इसको जूम किया, मुझे इसकी पीडीएफ चाहिए, इस क्लास की पीडीएफ चाहिए। आप स्पेशल क्लास के उस वीडियो पे गए और आपको इस क्लास की पीडीएफ चाहिए, तो इस क्लास के पीडीएफ में आपने ऐसे क्लिक किया, जैसे ही क्लिक करने के बाद आपको ऐसे वीडियो खुल जाएगा पूरा, समझे, ऐसे ये वीडियो खुल जाएगा। और यहाँ पे आप एक काम ये कर सकते हैं कि यहाँ पे देखो view PDF, share and download video. तो आप यहाँ पे व्यू पीडीएफ, मैं आपको थोड़ा जूम करके दिखाता हूँ, यहाँ पे व्यू पीडीएफ खुल के आ रहा है, लिख के आ रहा है, ये व्यू पीडीएफ आप देख पा रहे होंगे इसको, ये व्यू पीडीएफ ऐसे दिख रहा है। इस व्यू पीडीएफ पे आपको क्लिक करना है मेरे भाइयों, आपको सबको दिख रहा होगा अच्छे से। इस व्यू पीडीएफ पे आपको जैसे ही क्लिक करेंगे वैसे ही डाउनलोड का ऑप्शन आएगा। अब दो ऑप्शन यहाँ पे आपको मिलेंगे, एक विदाउट ये मैं थोड़ा जूम कर देता हूं, अब आपको दिखेगा। जैसे मैंने लिखा विदाउट एनोटेशंस और विद एनोटेशन। विदाउट एनोटेशन और विद एनोटेशन का मतलब ये है कि ये लिखा हुआ जो टीचर लिख के सॉल्व करता है, Hand Written Notes, और वो ये है जो विदाउट केवल क्वेश्चन आपको यदि क्वेश्चन चाहिए तो आप विद सॉरी ये विदाउट एनोटेशन आपको क्वेश्चन चाहिए या आपको क्वेश्चन और सोल्यूशन दोनों चाहिए तो आप विदाउट एनोटेशन देख सकते हैं। यहाँ पे दो चीजें हैं, यदि आप पर्टिकुलर वीडियो नहीं देखना चाहते, ज्यादा से ज्यादा एजुकेटर के चीजें आप पढ़ना चाहते हैं, सीखना चाहते हो, तो उसके लिए आपको क्या है, हर एक एजुकेटर की पीडीएफ डाउनलोड करें, सॉल्व कर लीजिए। यदि 15-20 क्वेश्चन है, चार क्वेश्चन सॉल्व कर लें, क्योंकि बाकी क्वेश्चन इजी होंगे, शायद आपको आते होंगे। तो दो चार चीजें हर एक एजुकेटर से ऐसे सीखते रहे तो बहुत सारी चीजें आप सीख जाएंगे और बहुत चीजें सीख के आप आगे बढ़ेंगे। जब आप डाउनलोड का ऑप्शन करेंगे तो मैथ्स टाइम एंड वर्क आपके फोन आइकन में इस तरीके से ये डाउनलोड हो जाएगा। ये क्या हो जाएगा, ये डाउनलोड हो जाएगा आपका इस तरीके से, ये मेरे भाई डाउनलोड हो जाएगा। क्लियर हुआ कि नहीं? ये आपका क्या हो जाएगा, ये डाउनलोड हो जाएगा। क्लियर है कि नहीं? बोलो हाँ कि ना। ये इस तरीके से डाउनलोड हो जाएगा। मैं थोड़ा जूम करके दिखाता हूँ, आप इसे यूज कर सकते हैं। इस पीडीएफ को खोलेंगे, आपको पीडीएफ खुल जाएगी। ठीक है, तो I hope आप लोगों को समझ में आया होगा। यदि आप लोग Unacademy का सब्सक्रिप्शन चाहते हैं, प्लस कोर्स के लिए आपको Unacademy का सब्सक्रिप्शन लेना होगा। प्लस कोर्स के लिए Unacademy का सब्सक्रिप्शन लोगे। यदि कोई प्लस कोर्स देखना चाहते हैं, वहां भी इसी तरीके से आपको पीडीएफ मिलेगी। रेफरल कोड यहाँ पे नितिन है, आप नितिन यूज करके रेफरल कोड आप टेन परसेंट का डिस्काउंट पा सकते हैं। तो ये आपके सारे कोर्स हैं, इनमें यदि ये आप रेफरल कोड ये यूज करेंगे तब आपको टेन परसेंट के डिस्काउंट के बाद ये सारे इधर आपको मिल जाएंगे। क्लियर है कि नहीं? तो आप लोगों को पता चली पीडीएफ कहां से मिल रही। मैं एक बार फिर से शॉर्ट हैंड में रिपीट कर देता हूं, कुछ नहीं करना मेरे भाई, बार बार देखो मैं आपको बार बार चीजें समझा रहा हूं, आपको बहुत अच्छी चीजें देखने को मिलेंगी। सबसे पहले आपको अपनी प्रोफाइल बनानी है अकेडमी लर्निंग ऐप पे। प्रोफाइल बनाने के बाद आपको क्या करना है, नीचे जाना है, यहाँ पे ध्यान रखना, नीचे स्क्रॉल करना है, एजुकेटर, एजुकेटर पे आपको जाके एजुकेटर सर्च करना है, see all SSC exam educator see all. आप जिस कैटेगरी में सारे एजुकेटर देखेंगे, जिस एजुकेटर को आपको सिलेक्ट करना है उसकी प्रोफाइल पे ऐसे क्लिक करेंगे। या आप एक काम और कर सकते हैं, यदि आपको एजुकेटर नहीं जाना इस प्रोफाइल पे यहाँ सर्च कर सकते हैं एक पर्टिकुलर एजुकेटर को, जिस एजुकेटर को आपको देखना है, या मेरा नाम मैथ्स बाय नितिन सर, या किसी भी एजुकेटर का आपको नाम देखना है, यहाँ पे आप कृति मैम है, संदीप सर, किसी का भी आपको देखना है तो यहाँ पे आप सर्च कर सकते हैं। ठीक है, सर्च करने के बाद आपको क्या करना होगा कि सर्च करने के बाद मेरे भाइयों आपको उस एजुकेटर की प्रोफाइल, जैसे मैंने सर्च किया, मैंने मैथ्स बाय नितिन सर ये लिखा, देखना ध्यान से, मैं जूम करके दिखाता हूँ, मैथ्स बाय नितिन सर जैसे लिखा तो ये आपको उनके वीडियोस दिख जाएंगे। वीडियोस पे क्लिक करेंगे तो जैसे ही वीडियोस पे क्लिक करेंगे तो वहां पे ऐसे इंटरफेस खुल जाएगा किसी एक वीडियो पे। बट ध्यान रखना ये आपका प्लस खुल के आएगा, ये सारे प्लस कोर्स खुल के आएंगे। फ्री क्लास देखने के लिए उनकी प्रोफाइल में जाना पड़ेगा, तो फ्री क्लास में उनकी प्रोफाइल में आपको नितिन तिवारी पे क्लिक करना होगा। ये दिख रहा है ना, ऐसे मैं जूम कर रहा हूं, ये नितिन तिवारी, यहाँ पे क्लिक करेंगे तो आपको उधर से एजुकेटर प्रोफाइल क्लिक करेंगे या इधर क्लिक करेंगे आपको प्रोफाइल पूरी खुल जाएगी। नीचे आएंगे, यहाँ पे प्लस कोर्स दिखेंगे, नीचे स्क्रॉल करेंगे तो इन सारे एजुकेटरों के आपके स्पेशल क्लास ऐसे दिख जाएगी। स्पेशल क्लास पे सी ऑल करना है, उस वीडियो पे जाना है जो वीडियो पढ़ाया गया, इस वीडियो पे जाना है, रेशियो प्रोपोर्शन जैसे टाइम एंड वर्क, तो इस वीडियो का हमें चाहिए जैसे पीडीएफ, तो मैं आपको इसको जूम कर देता हूँ। इस वीडियो का हमें पीडीएफ चाहिए टाइम एंड वर्क का, तो हमने क्या किया, इसको क्लिक किया। जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पे व्यू वीडियो, व्यू पीडीएफ आ जाएगा, इसको क्लिक करना है और इस पीडीएफ को आपको विदाउट एनोटेशन विद एनोटेशन आपको डाउनलोड कर लेना। डाउनलोड करने के बाद आपको ये ऐसे दिखेगा, ठीक है। तो आपका ये डाउनलोड हो जाएगा। तो ऐसे सारे क्लासेस की वीडियो पीडीएफ आप डाउनलोड कर सकते हैं। दूसरा, आप देखें, आप लोग प्लस कोर्स चाहिए तो आप ये देख सकते हैं, ठीक है। तो आई होप आप लोगों को सारी चीजें समझ में आई होंगी और अच्छे समझ में आएंगी। तो आज के लिए इतना ही, थैंक यू सो मच। अब पीडीएफ की आपकी समस्या नहीं रही, सारे टीचरों के क्लास नोट्स और पीडीएफ आपको वीडियो डाउनलोड भी कर सकते हैं। थैंक यू सो मच, जय हिंद।